Circumradius find out करने के लिए हमारे पास थ्री टाइप के क्वेश्चन आएँगे, या तो राइट एंगल ट्राइंगल होगा, या फिर इक्विलेटरल ट्राइंगल होगा, या फिर इन दोनों को छोड़ करके अदर टाइप ऑफ ट्राइंगल होंगे। घबराना किसी भी ट्राइंगल में नहीं है हमें। राइट एंगल ट्राइंगल हो जाए और इक्विलेटरल ट्राइंगल हो जाए या फिर अदर टाइप ऑफ ट्राइंगल हो जाए, तीनों का एक एक फार्मूला है, उसको लर्न कीजिए और इस क्वेश्चन को एग्जाम में बिल्कुल सही करके आइए। सबसे पहला राइट एंगल ट्रायंगल का अगर सरकम रेडियस फाइंड आउट करनी हो तो कुछ मत कीजिए, सबसे पहले तो हाइपोटेन्यूज पता होनी चाहिए आपको, कितनी हो जाएगी यहाँ पर 15, उसका जस्ट हाफ कर दो, वो आपके पास बन गई सरकम रेडियस किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल की। तो यहाँ पे 15 है, 15 अपॉन टू कर देंगे तो हो गया मेरे पास 7.5। अब बात करते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए सरकम रेडियस फाइंड आउट करने की। तो इसके लिए हमें क्या करना है, कुछ नहीं करना है, जो भी हमारे पास इक्विलेटरल ट्रायंगल है उसकी साइड लो और उसके अपॉन में रूट थ्री राइट डाउन कर दीजिए। तो साइड कितनी है हमारे पास, सिक्स है, और अपॉन में रूट थ्री राइट डाउन करेंगे तो आंसर कितना हो जाएगा, टू रूट थ्री। क्लियर है, इतना अंडरस्टूड होगा आपको। यहाँ पे रूट थ्री से रैशनलाइज करेंगे, रूट थ्री रूट थ्री हो जाएगा, एक रूट थ्री ऊपर रहेगा और कट करके हमारे पास टू रूट थ्री बच जाएगा। तीसरा हमारे पास है अदर टाइप। अदर टाइप में हमारे पास ना तो वो राइट एंगल ट्राइंगल है ना इक्विलेटरल ट्राइंगल है। अब तीसरा टाइप हमारे पास जो क्वेश्चन है इसमें हो सकता है ऑब्ट्यूज हो सकता है, स्केलन हो सकता है, ठीक है ना, आइसोसेलस हो सकता है। तो इसमें आपके पास वो क्या देगा, तीनों साइड्स का मेजरमेंट देगा और साथ ही में एरिया भी गिवन होगा। तो अभी क्या कीजिए, इसके लिए आपको क्या करना है कि तीनों साइड्स की मल्टीप्लिकेशन कीजिए। जैसे मेरे पास यहाँ पर सिक्स एट ट्वेल्व है, सिक्स एट ट्वेल्व है, तो मुझे क्या करना है, तीनों नंबर्स की मल्टीप्लिकेशन अपॉन में एरिया, अपॉन में एरिया। तो तीनों नंबर क्या है मेरे पास, ए बी सी। तो यहाँ पे मेरे पास वैल्यूज़ कितनी है, नंबर मतलब साइड्स, सिक्स ट्वेल्व और एट है। सिक्स हो गया मल्टीप्लिकेशन में, ट्वेल्व हो गया और मल्टीप्लिकेशन में एट हो गया। और एरिया कितना हो जाएगा अपने पास, एरिया हो गया अपने पास थर्टी सिक्स। कैंसिल आउट कीजिए, ट्वेल्व से कितने जा, थ्री जा, और थ्री से कितने जा, टू जा। तो कितना हो जाएगा आंसर मेरे पास यहाँ पर सिक्सटीन सेंटीमीटर हो जाएगा। देखिए जो मेन फार्मूला है वो सरकम रेडियस निकालने का ए बी सी यानी कि तीनों side upon four into area, यहाँ पर फोर और है बेटा, तो यहाँ पर एक फोर और हो जाएगा, तो फोर से टू जा कैंसिल हुआ तो टू टू जा आंसर हो जाएगा मेरे पास फोर सेंटीमीटर। गलती से राइट डाउन हो गया वो, यहाँ पर हमारे पास फोर भी है, यहाँ पर सही लिखा हुआ है, कोई बात नहीं। तो A B C upon four into area, is that clear? Just suppose हम इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए फार्मूला बनाने जा रहे हैं, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल की सारी साइड्स होंगी A into A into A, और इसका जो एरिया होता है उसका फार्मूला होता है root three upon four into A square. देखिए फोर से फोर कैंसिल आउट, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल आउट, तो कितना बचा ए अपॉन रूट थ्री।
यही फार्मूला आपको पढ़ाया गया था किसके लिए, इक्विलेटरल ट्राइंगल के लिए। कुछ मत कीजिए, साइड अपॉन रूट थ्री कर दीजिए। अभी आपको समझ में आया होगा कि circumradius से तीन टाइप के क्वेश्चन आएंगे। पहला राइट एंगल ट्राइंगल के लिए, दूसरा इक्विलेटरल ट्राइंगल के लिए और तीसरा किसी भी टाइप के लिए। अगर आपके दोनों बेसिक कंडीशन याद भी नहीं रहती हैं तो ये फार्मूला तो हर किसी पर अप्लाई होगा, क्योंकि इसी फार्मूले को यूज करके ना हमने इक्विलेटरल ट्राइंगल की कंडीशन बनाई है और इसी फार्मूले को यूज करके हमने ये एक स्पेशल कंडीशन यहाँ पर भी बनाई है। अब इस फार्मूले से किसी और टाइप के क्वेश्चन, ट्राइंगल के लिए तो कंडीशन बनती नहीं है, तो उन सारे टाइप के ट्राइंगल में हम इस फार्मूले को डायरेक्ट यूज करने वाले हैं। इतना क्लियर है? रिवाइज कर लो एक बार इसे। सबसे पहले क्या कंडीशन आ सकती है, इक्विलेटरल ट्राइंगल, तो इसका circumradius निकालने का फार्मूला ए अपॉन रूट थ्री। दूसरी आ सकती है हमारे पास राइट एंगल ट्राइंगल, तो इसकी वो निकालने का क्या, circumradius निकालने का फार्मूला एच अपॉन टी। और तीसरी हमारे पास आ सकती है कौन सा, किसी भी टाइप का ट्राइंगल, किसी भी टाइप का ट्राइंगल, और उसका जो हमारे पास circumradius निकालने का फार्मूला होता है वो क्या होता है, तीनों साइड्स की मल्टीप्लाई अपॉन में four into area. Is that clear? और circumradius होती क्या है, सरकम सेंटर को ट्राइंगल के किसी भी वर्टेक्स से मिला देने वाली जो लाइन होती है उसको हम क्या कहते हैं, circumradius कहते हैं। क्लियर? सरकम सेंटर और सरकम सर्किल क्या है वो हम इसके पार्ट वन में कर चुके हैं।